Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Time, Speed और Distance के प्रश्नों की बात करेंगे आज की वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में ऐसे क्वेश्चन रखे हैं जो Time, Speed और Distance के घुमावदार जो प्रश्न होते हैं, जो आपको ज़्यादा परेशान करते हैं, समझ में नहीं आते हैं, ऐसे क्वेश्चंस की बात करेंगे आज की वीडियो में। जितने भी क्वेश्चन आज की वीडियो में बताऊंगा सभी प्रश्न Time, Speed, Distance के कठिन प्रश्न हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, दो स्टेशन ए और बी एक सीधी रेखा पर 110 किलोमीटर दूरी पर हैं। एक ट्रेन सुबह 7 बजे से शुरू होती है और 20 किलोमीटर पर आवर की चाल से बी की ओर जाती है। एक ट्रेन सुबह 8 बजे से बी से शुरू होती है और 25 किलोमीटर पर आवर की चाल से ए की ओर जाती है। वे किस समय मिलेंगे, आपस में किस समय मिलेंगे पूछा है। ठीक है, तो मैंने क्या कहा था दोस्तों, कठिन प्रश्नों की बात करूंगा, Time, Speed, Distance के जो घुमावदार प्रश्न होते हैं, कठिन प्रश्न होते हैं, उनकी बात करूंगा आज की वीडियो में। तो देखिए एक स्टेशन है, दो स्टेशन है ए और बी, इनके बीच की दूरी कितनी है, 110 किलोमीटर। तो यहाँ लिख लेते हैं दोस्तों, ए और बी दो स्टेशन है और इनके बीच की दूरी आपको दी हुई है, कितनी है इनके बीच की दूरी, 110 किलोमीटर की है। क्लियर है, दो स्टेशन ए और बी है और 110 किलोमीटर की दूरी है। अब क्या होता है दोस्तों, इसमें एक ट्रेन सुबह 7 बजे चलती है, ठीक है, सुबह 7 बजे शुरू होती है और 20 किलोमीटर पर आवर की चाल से बी की ओर जाती है। क्या जाती है, बी की ओर। तो ए से शुरू हुई है, ए से शुरू हुई है और बी की ओर जाती है। चाल क्या है दोस्तों इसकी, 20 किलोमीटर पर आवर की चाल से जाती है। ठीक है दोस्तों, 20 किलोमीटर पर आवर की चाल से बी की ओर जाती है। कब, ए से जाती है सुबह 7 बजे का इसका Time भी दे रखा है। अब क्या कह रहा है, एक ट्रेन सुबह 8 बजे से बी से शुरू होती है, बी से शुरू होती है सुबह 8 बजे, ठीक है, बी से शुरू होती है और 25 किलोमीटर पर आवर की चाल से ए की ओर जाती है। बी से शुरू होती है और ए की तरफ जाती है। चाल कितनी है, 25 किलोमीटर पर आवर। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ गई। ये 8 बजे चलती है, इसका Time है 8 बजे का। जो ए से चलती है वो 7 बजे चलती है और जो बी से चलती है वो 8 बजे चलती है। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक बात क्लियर है। अब देखिए मैं आपको एक चीज़ क्लियर करा दूं, क्या जब आमने सामने की बात होती है, इसमें क्या हो रहा है, एक ट्रेन ए से जा रही है, एक बी से आ रही है, एक इधर से जा रही है, देखिए एक इधर से जा रही है ट्रेन, एक इधर से आ रही है, आमने सामने से आ रही है, तो ऐसी कंडीशन में क्या करते हैं दोस्तों, प्लस करते हैं। ठीक है, लेकिन जब एक ही डायरेक्शन में जाएं दोनों ट्रेन, इधर जाएं चाहे इधर जाएं, एक ही डायरेक्शन में जाएं, चाहे इधर चाहे इधर, तो ऐसी कंडीशन में माइनस करते हैं। ठीक है, और आमने सामने से आए तो प्लस करते हैं। क्लियर है। अब यहाँ पर आमने सामने से आ रही है तो क्या करेंगे, प्लस करेंगे। यहाँ तक बात क्लियर होगी दोस्तों। आप देखिए टोटल डिस्टेंस कितना है, 110 का है, 110 का टोटल डिस्टेंस है। ठीक है दोस्तों, आप देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि किस समय मिलेंगे। एक ट्रेन 7 बजे चलना शुरू हुई, ठीक है, ए से बी की ओर, तो 7 बजे से लेकर 8 बजे तक, 7 बजे से लेकर 8 बजे तक वो कितना चलेगी, 20 किलोमीटर उसकी चाल है, तो एक घंटे में वो कितना चलेगी, 20 किलोमीटर चलेगी। 7 बजे से लेकर 8 बजे तक हमें क्या करना है, Time इनका मैच करना है। इसका 8 बजे का Time है तो इसका Time भी 8 बजे का बना लो। कैसे बनाएंगे, ये 7 बजे चलना शुरू हुई है, 7 बजे से चलना शुरू हुई है तो 8 बजे तक वो कितना चल लेगी एक घंटे में, 20 किलोमीटर की चाल है तो 20 किलोमीटर चल लेगी। यहाँ से चलना स्टार्ट हुई और यहाँ तक पहुँच गई वो 8 बजे तक। कितनी दूरी तय कर ली यहाँ तक उसने, 20 किलोमीटर की दूरी तय कर ली। ठीक है, कितनी दूरी तय कर ली, 20 किलोमीटर की। और यहाँ पर आप कितने बजे पहुँची है, 8 बजे पहुँची है। 7 बजे चलना शुरू हुई थी और 20 किलोमीटर चल ली 8 बजे तक। ठीक है दोस्तों, क्लियर है। तो टोटल डिस्टेंस में से वो कितना चल ली, 20 किलोमीटर चल ली। तो अब डिस्टेंस कितना बचा, 110 में से 20 चल ली, तो अब डिस्टेंस कितना बचा, 110 में से 20 माइनस कर दो, 20 को कर दिया माइनस, कितना बचा, 90 बचा। यहाँ तक दोस्तों कोई डाउट, यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए इसका Time भी 8 हो गया यहाँ तक और इसका Time भी 8 हो गया यहाँ तक। ठीक है दोस्तों, दोनों का Time 8 8 हो गया। अब देखिए इसकी चाल कितनी है, 20 की है, इसकी 25 की है। जब आमने सामने से आती है तो चाल क्या कर देते हैं, प्लस कर देते हैं। कर लीजिए, 20 और 25 कितना हो जाएगा, 45। 45 से इसमें आप डिवाइड दे दीजिए, 45 दूनी क्या होता है, 90 होता है। क्लियर है दोस्तों, 45 दूनी क्या होता है, 90 होता है। ठीक है, ये 2 आएगा यहाँ पर, 45 दूनी 90 होता है, मतलब 2 घंटे में मिलेंगी। कब मिलेंगी, 2 घंटे में मिलेंगी। लेकिन यहाँ पर तो आप सब ये पूछा है कि किस समय मिलेंगी, 2 घंटे में मिलेंगी, ये तो नहीं पूछा है किस समय। तो समय आप कैसे पता करेंगे, 8 बजे तो चली है, इसका Time भी 8 बना लिया, ये भी 8 बजे चली इधर से, ये भी 8 बजे चली और 2 घंटे में मिलेंगी। 8 बजे चली थी दोस्तों, ये कि कितने बजे चली थी, 8 बजे, और 2 घंटे में मिलेंगी तो 8 में 2 जोड़ दो तो कितने बजे मिलेंगी, 10 बजे मिलेंगी। अब ये 10 बजे सुबह का वक्त है या शाम का, लेकिन यहाँ तो सुबह का दे रखा है ना, तो क्या है ये सुबह का Time है, मतलब ए एम, दस ए एम पर मिलेंगी। क्लियर है दोस्तों, 10 ए एम पर मिलेंगी सुबह में। क्लियर दोस्तों, यहाँ तक बात, कितने बजे मिलेंगी, 10 ए एम सुबह में मिलेंगी। क्लियर है, क्योंकि 8 बजे चली हैं और 2 घंटे में मिलेंगी, 8 बजे चली हैं 2 घंटे में मिलेंगी, इसका मतलब 10 बजे मिलेंगी। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस क्वेश्चन में किसी को कोई डाउट नहीं होगा। ठीक है, कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा।
एक चीज़ आप ध्यान रखना, जब आमने सामने से आएंगी ट्रेन तो प्लस करेंगे और जब एक ही डायरेक्शन में जाएंगी तो माइनस करेंगे। क्लियर है। यहाँ ट्रेन चल रही है सात बजे, यहाँ चल रही है आठ बजे, तो इसका भी Time हमने क्या बना लिया, आठ बना लिया। कैसे, ये सात बजे चली, आठ बजे तक कितना चलेगी, बीस किलोमीटर चलेगी, तो बीस किलोमीटर तो चल चुकी है यहाँ तक आठ बजे तक, तो एक सौ दस में से बीस को माइनस कर दिया, नब्बे बचेगा। क्लियर है। अब यहाँ भी इसका Time आठ हो गया और यहाँ भी इसका Time हो गया। अब ये भी यहाँ से आठ बजे चलेगी, ये भी आठ बजे। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ किसी को कोई डाउट नहीं होगा। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, एक कांस्टेबल एक चोर से 114 मीटर पीछे है। कांस्टेबल 21 मीटर प्रति मिनट और चोर एक मिनट में 15 मीटर दौड़ता है, किस समय में कांस्टेबल चोर को पकड़ लेगा? ठीक है, अब देखिए एक कांस्टेबल है तो कांस्टेबल के लिए मैं यहाँ पर सी लिख देता हूँ, सी फॉर कांस्टेबल। ठीक है, और यहाँ पर चोर है तो चोर को थीफ लिखते हैं तो मैं टी से डिनोट कर देता हूँ। ठीक है, ये कांस्टेबल हो गया, ये आपका थीफ हो गया। ठीक है, इनके बीच की दूरी आपको दे रखी है कितनी, 114 मीटर की। कितनी है, 114 मीटर की है। ठीक है, ये चोर है आगे आगे और ये पीछे से कांस्टेबल इसके पीछे भाग रहा है और ये 114 मीटर पीछे है कांस्टेबल आपका। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर क्या कह रहा है कि 21 मीटर प्रति मिनट तो आपका कांस्टेबल दौड़ता है और 15 मीटर दौड़ता है आपका चोर, तो कांस्टेबल ज़्यादा दौड़ रहा है। जब कांस्टेबल की दौड़ ज़्यादा है तो वो चोर को पकड़ लेगा, यदि कम होती कांस्टेबल की चोर से तो नहीं पकड़ पाता, लेकिन कांस्टेबल की ज़्यादा है तो वो पकड़ लेगा एक समय पे आके। ठीक है, तो इसे कैसे करते हैं, आपको क्या करना है, जो डिस्टेंस दिया गया है वो डिस्टेंस को लिख लीजिए। ठीक है, अब देखिए ये चोर भाग रहा है, ठीक है, और इसके पीछे कांस्टेबल भाग रहा है, डायरेक्शन आपकी एक ही दिशा में है तो माइनस करेंगे। ये चोर है, चोर के पीछे कांस्टेबल है, एक ही डायरेक्शन दिशा में भाग रहे हैं। ये चोर है, चोर के पीछे पीछे कांस्टेबल आ रहा है, एक ही दिशा में है तो माइनस करेंगे, यही तो बोला था मैंने। तो चाल का क्या कर देंगे दोस्तों, अंतर कर देंगे। ठीक है, तो अंतर कर दीजिए, 21 और 15 का अंतर कर दीजिए। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 21 माइनस पंद्रह। ठीक है, 114, 21 में से 15 गया, कितना बचेगा, 6 बचेगा। 6 से डिवाइड कर दो 114 में कितना आएगा, छः एकम छः, पाँच बचेगा, चौवन हो जाएगा, छः निम चौवन, उन्नीस बार कट गया, तो 19 मिनट का वक्त लगेगा कांस्टेबल को चोर को पकड़ने में। ठीक है, पहला ऑप्शन इसका दोस्तों सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस क्वेश्चन में किसी को कोई डाउट नहीं होगा, यदि है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, यदि ट्रेन की गति तिरसठ किलोमीटर पर आवर है तो चलती ट्रेन की दिशा में तीन किलोमीटर पर आवर की गति से चलने वाले व्यक्ति को पार करने में 500 मीटर लंबी ट्रेन को कितने सेकंड का समय लगेगा? ठीक है, देखिए एक ट्रेन चल रही है इस दिशा में, ठीक है, किसी भी दिशा में हो, मान लीजिए इस दिशा में हो चाहे इसमें, एक ही दिशा की बात करेंगे। इस दिशा में ट्रेन चल रही है, ट्रेन की गति है तिरसठ किलोमीटर पर आवर। अब इसमें क्या कह रहा है, ट्रेन की दिशा में, जिस दिशा में ट्रेन चल रही है उसी दिशा में तीन किलोमीटर की गति से क्या चल रहा है, एक व्यक्ति चल रहा है। ट्रेन इस दिशा में चल रही है तो इसी दिशा में एक व्यक्ति चल रहा है, ठीक है। तो दिशा आपकी समान है, जब दिशा समान है तो क्या करेंगे, माइनस करेंगे, चालों का अंतर करेंगे। क्लियर है, क्योंकि इसमें साफ साफ कह रहा है कि ट्रेन की दिशा में ही व्यक्ति चल रहा है, ठीक है। क्लियर है दोस्तों बात। तो चालों का क्या करेंगे, अंतर, अंतर कर दीजिए। ट्रेन की चाल है तिरसठ, व्यक्ति की चाल है तीन, दोनों का कर दीजिए अंतर, कितना बचेगा, साठ बचेगा। यहाँ तक बात क्लियर है, साठ बचा। अब देखिए एक और बात, ये चाल है आपकी किलोमीटर में और यहाँ पर क्या दे रखा है आपको, मीटर, तो किलोमीटर को आपको मीटर बनाना पड़ेगा। देखिए एक चीज, एक होता है अठारह बट्टे पाँच, ठीक है, एक होता है पाँच बट्टे अठारह। कुछ स्टूडेंटों को दोनों में कंफ्यूजन है, कौन सा लगाना है, किससे मल्टीप्लाई करना है, तो मैंने इसके वीडियो, स्पेशल वीडियो बनाया है इसके लिए, लेकिन मैं अभी और समझा देता हूँ, ठीक है। पाँच बट्टे अठारह से मल्टीप्लाई करना है या फिर अठारह बट्टे पाँच से करना है, अभी क्लियर कर देता हूँ। चाल कितनी आपकी, साठ की है, मीटर में यहाँ दे रखा है, तो क्या करेंगे, किलोमीटर आपकी बड़ी यूनिट है और मीटर आपकी छोटी है, ये बात तो आपको क्लियर है। किलोमीटर बड़ा होता है और मीटर छोटा होता है, तो आप क्या कर रहे हैं, किलोमीटर से मीटर में चेंज कर रहे हैं, मतलब बड़ी यूनिट से छोटी यूनिट में आ रहे हैं आप। क्लियर है, बड़ी यूनिट से छोटी यूनिट में आ रहे हैं, तो छोटी संख्या ऊपर रखेंगे, ठीक है। जिस यूनिट में आप चेंज कर रहे हैं, छोटी में चेंज कर रहे हैं तो छोटी संख्या ऊपर, और छोटी संख्या क्या है, पाँच, अठारह में और पाँच में छोटी संख्या क्या है दोस्तों, पाँच है, तो पाँच ऊपर रखेंगे, इसका मतलब पाँच बट्टे अठारह हो जाएगा। क्लियर है, किलोमीटर से आप मीटर में आ रहे हैं, बड़ी यूनिट से छोटी यूनिट में आ रहे हैं, तो छोटी संख्या ऊपर रखेंगे। यदि छोटी यूनिट से आप बड़ी यूनिट में जाते हैं, छोटी यूनिट से बड़ी यूनिट में जाते हैं, तो आप बड़ी संख्या ऊपर रखेंगे, मतलब अठारह बट्टे पाँच रखेंगे। यहाँ तक बात क्लियर हो गई। आप देखिए इसे कटा दीजिए, छः से कट जाएगा तीन बारी और छः से कट जाएगा दोस्तों ये दस बारी, दस का पाँच से मल्टीप्लाई होगा, पचास बट्टे का क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों। अब देखिए आपकी लंबाई कितनी है, दूरी कितनी है, पाँच सौ की है, ठीक है। ये कितना आया है आपका, पचास बट्टे तीन आया है, तो ये तीन जो सबसे नीचे कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, पाँच सौ के मल्टीप्लाई में तो चले जाएगा, पाँच सौ मल्टीप्लाई बाई थ्री बट्टा कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा, ठीक है। अब एक जीरो से यहाँ पर एक जीरो गया, पाँच से दस पचास चला जाएगा दस बारी, और दस का तीन में मल्टीप्लाई हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तीस। तो कितना समय लगेगा, तीस सेकेंड का समय लगेगा। यही क्या है दोस्तों, आपका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर बी आपका दोस्तों यहाँ पर सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ इस क्वेश्चन में कोई भी डाउट नहीं होगा। यदि आपको पाँच बट्टे अठारह या फिर अठारह बट्टे पाँच में कोई कन्फ्यूजन था तो वो भी क्लियर हो गया होगा, ठीक है दोस्तों। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, संजना चार किलोमीटर पर आवर की चाल से स्कूल जाती है और पाँच मिनट देरी से पहुंचती है। वह छः किलोमीटर पर आवर की चाल से जाती है तो दस मिनट पहले पहुंचती है। उसके घर से स्कूल की दूरी कितनी है? दोस्तों आपका Time, Speed और Distance का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया है। इस क्वेश्चन के आगे आप इंपॉर्टेंट लगा दीजिए क्योंकि यही क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछा जाता है Time, Speed और Distance का, ठीक है। और इसमें थोड़ा कंफ्यूजन होता है, कंफ्यूजन ये कि पहले पहुंचता है और बाद में पहुंचता है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप अच्छे समझ लीजिए। ऐसी ट्रिक बताऊंगा आप ज़िंदगी भर नहीं भूलेंगे। ट्रिक क्या है दोस्तों, आपकी ट्रिक है, यहाँ पर लिख देता हूँ। ट्रिक क्या है दोस्तों, आपकी ट्रिक है S one multiply S two divide में S one minus S two, ठीक है, इंटू समय डिवाइडेड बाई सिक्सटी। ये आपकी ट्रिक है। अब स्टूडेंट कहेगा इतनी बड़ी ट्रिक मैं कैसे याद रखूं, तो अभी याद हो जाएगी दोस्तों देखते देखते। देखिए कैसे, एस वन क्या है, एस वन है आपकी Speed वन, जो आपकी चाल है पहले वाली वो। एस टू का मतलब है Speed टू, जो आपकी दूसरी वाली चाल है वो। S one minus S two, दोनों चालों का अंतर, ठीक है। समय, जो समय दिया गया है उसको लिख लेंगे। दो समय दिए गए हैं, एक ये वाला समय, एक ये वाला समय, तो दोनों को प्लस करके लिखिए। क्लियर है, एक ये समय है, एक ये समय है, दोनों को प्लस करके लिखिए, डिवाइड कर दीजिए साठ से। ठीक है दोस्तों, बात क्लियर होगी। अभी कर लेते हैं। एस वन Speed वन क्या है आपकी, Speed वन है चार, तो आप यहाँ पर चार लिख लो। मल्टीप्लाई, Speed टू कौन सी है, छः, छः लिख लो, अभी याद हो जाएगी ट्रिक। Speed वन कितनी है आपकी, Speed वन है आपकी चार, Speed टू है आपकी छः, दोनों का अंतर करना है तो छः में से चार को घटा दीजिए, दो बचेगा। मल्टीप्लाई, समय कितना है दस मिनट और पाँच मिनट कितना हो जाएगा, पंद्रह मिनट हो जाएगा। डिवाइड किससे करना है, सिक्सटी से। क्लियर हो गया दोस्तों। अब पंद्रह से साठ को काट दीजिए, चार बारी ये तो कट जाएगा, और इस चार से ये वाला चार कट जाएगा, और दो से छः कट जाएगा तीन बारी, दो से छः कट गया दोस्तों तीन बारी। तो क्या पूछा था, स्कूल की दूरी कितनी है, तो तीन किलोमीटर की क्या है दोस्तों आपकी दूरी है। ठीक है, यही है आपका सही आंसर। क्लियर हो गया दोस्तों। उम्मीद करता हूँ जिसकी समझ में नहीं आया था उसकी समझ में भी अब आ गया होगा। पहले कोई कंफ्यूजन था तो अब क्लियर हो गया होगा। बस ये ट्रिक आप याद रखिए, इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपका, एक कार 108 किलोमीटर पर आवर की औसत गति से एक चक्कर पूरा करने के लिए 15 मिनट लेती है। एक चक्कर को 12 मिनट में पूरा करने के लिए इसकी गति कितने किलोमीटर पर आवर बढ़नी चाहिए? ठीक है, 108 किलोमीटर की चाल से चलती है तो 15 मिनट में चक्कर को लगा देती है, लेकिन वही चक्कर 12 मिनट में हमें लगाना है तो कितने किलोमीटर की गति बढ़ानी पड़ेगी? ठीक है दोस्तों, तो यहाँ तो हम लिखते हैं पहले, ठीक है, पहले का लिखना है और अब का लिखना है, ठीक है, पहले और अब, ठीक है। तो पहले का सबसे पहले क्या लिखेंगे, समय। सबसे पहले क्या लिखेंगे, पहले का समय। तो पहले कितना समय ले रही है, पंद्रह मिनट का। तो पहले कितना समय ले रही है, पंद्रह, तो पहले का समय लिख दो। अब कितना समय, बारह मिनट का, तो यहाँ पर बारह लिख दो। अब कितना समय लगना है, बारह मिनट। और समय का उल्टा क्या होता है दोस्तों, समय का उल्टा होता है चाल। समय का उल्टा क्या होता है, चाल। तो आप समय का उल्टा कर दो, समय कितना है, पंद्रह और बारह। समय का उल्टा चाल होता है, तो आप इसका भी उल्टा कर दो। उल्टा कैसे हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा बारह और यहाँ पर आ जाएगा पंद्रह। चाल कितनी है, चाल है दोस्तों आपकी बारह किलोमीटर पर आवर की। पहले की चाल कितनी है, बारह किलोमीटर पर आवर, और बाद की चाल कितनी हो गई, पंद्रह किलोमीटर पर आवर। ठीक है दोस्तों, क्लियर है। पहले आपको समय कितना ले रहा था, पंद्रह मिनट का समय था, और अब बाद का समय कितना था, बारह मिनट का। लेकिन इसका उल्टा चाल होता है, तो चाल पहले कितनी थी, बारह किलोमीटर की, अब कितनी होगी, पंद्रह की। कितने की बढ़ गई, यहाँ से लेके यहाँ तक कितनी बढ़ रही है चाल, पहले कितनी चाल थी, बारह की, कितनी बढ़ के कितनी होगी, पंद्रह। कितनी बढ़ रही है, तीन की बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही, क्लियर है, कितनी बढ़ रही है, तीन की। अब देखिए पहले चाल कितनी थी, बारह थी। पहले चाल कितनी थी दोस्तों, बारह। और यहाँ पर चाल पहले कितनी थी, एक सौ आठ, एक सौ आठ थी। यहाँ चाल पहले कितनी थी, बारह की, और यहाँ पर कितनी थी, एक सौ आठ की। तो ये बारह एक सौ आठ के बराबर हो जाएगा। जब बारह का मान एक सौ आठ है तो एक का मान कितना हो जाएगा, ये बारह से आप इसे काट दोगे तो बारह निम्मा एक सौ आठ होता है। बारह का मान एक सौ आठ तो एक का मान कितना हो जाएगा, नौ, एक का मान नौ हो जाएगा। अब यहाँ पर पूछ रहा है कि किलो कितने किलोमीटर पर आवर बढ़नी चाहिए, तो यहाँ पर कितनी बढ़ रही है, तीन किलोमीटर पर आवर बढ़ रही है। जब एक का मान नौ है तो तीन का कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा क्या नहीं हो जाएगा, सत्ताईस किलोमीटर पर आवर। ठीक है, तो कितने किलोमीटर पर आवर की बढ़नी चाहिए, सत्ताईस किलोमीटर पर आवर की बढ़नी चाहिए। यही दोस्तों आपका सही आंसर है। इसमें कंफ्यूज मत होना, समय का उल्टा होता है चाल, जो समय दिया गया है उसका उल्टा कर दो, आपका चाल आ जाएगा। ये पहले वाली चाल हो गई और ये बाद वाली चाल। तो पहले वाली चाल यहाँ पर बारह है, यहाँ पर एक सौ आठ, तो बारह एक सौ आठ के बराबर। जब बारह का मान एक सौ आठ तो एक का मान नौ हो जाएगा, एक का मान नौ तो तीन का कितना हो जाएगा, सत्ताईस, क्योंकि यहाँ पर कितनी बढ़ रही है, तीन बढ़ रही है, तो तीन का मान सत्ताईस हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, यदि 50 किलोमीटर पर आवर की चाल से 200 किलोमीटर चलता है, यह 40 मिनट देरी से पहुंचता है। यदि वह 80 किलोमीटर पर आवर की चाल से चलता है तो वह निर्धारित समय से कितने समय पहले पहुंचेगा, कितने समय पहले पहुंचेगा ये पूछा गया। ठीक है, देखिए चाल दी गई है, दूरी दी गई है और समय आपका कितना दे रखा है, 40 मिनट। ठीक है, 40 मिनट देरी से पहुंचता है। तो देखिए दूरी बटे क्या होता है, चाल। यहाँ पर दूरी कितनी है, 200 की है, चाल कितनी है, चाल दोस्तों आपकी 50 की। क्लियर है।
तो देखिए जीरो से यहाँ पर जीरो कैंसिल कर देंगे आप, पाँच चौके बीस, तो कितने समय लगेगा? चार घंटे का यहाँ पर समय लगेगा। क्लियर है। दूसरी दूरी आपकी कितनी रहेगी? दो सौ की है, दो सौ। समय आपका कितना है, चाल कितनी है? अस्सी की है, अस्सी। जीरो से आप जीरो काट दीजिए, जीरो से जीरो कटेगा, ये कट जाएगा आठ दूनी सोलह, नहीं जाएगा, पॉइंट लगेगा, कितना हो जाएगा? चालीस हो जाएगा, आठ पंजे चालीस, टू पॉइंट फाइव मतलब ढाई घंटे का समय लगेगा। क्लियर है दोस्तों, यहाँ तक बात क्लियर है। दो सौ बट्टे पचास कर लिया चार घंटे का समय, दो सौ बट्टे अस्सी कर लिया ढाई घंटे का समय। दोनों का कर लीजिए आप अंतर, दोनों का कर लीजिए आप अंतर, तो यहाँ पर चार घंटे है, यहाँ पर ढाई घंटे है। ठीक है दोस्तों, अब चार घंटे में कितना समय होता है, कितने मिनट होते हैं? चार घंटे में कितने मिनट होते हैं दोस्तों, और ढाई घंटे में कितने होते हैं? ढाई घंटे में होते हैं दोस्तों डेढ़ सौ मिनट, और चार घंटे में कितने होते हैं? दो सौ चालीस। दो सौ चालीस में से आप डेढ़ सौ माइनस कर दो, कितना बचेगा? नब्बे बचेगा। क्लियर है, कितना मिनट बचा? नब्बे मिनट बचा। यहाँ तक बात क्लियर है, नब्बे मिनट बचा, नब्बे में से माइनस कर दी, यहाँ पर क्या हो रहा है? देरी से पहुँच रहा है ना, तो इस देरी को कर दीजिए माइनस। नब्बे में से देरी माइनस किया, चालीस को माइनस किया, कितना बचा? पचास बचा। तो अब यहाँ पर देखिए कितने मिनट, कितने समय पहले पहुंचेगा? पचास मिनट पहले पहुंचेगा। कितना? पचास मिनट। यही दोस्तों आपका सही आंसर है। क्लियर होगी दोस्तों बात। उसके पास कितनी मिनट है? नब्बे। नब्बे में से चालीस मिनट देरी से पहुंच रहा है ना, लेकिन उसके पास तो नब्बे है, चालीस को माइनस कर जो तो देरी से पहुंच रहा है, तो कितना बचा? पचास। तो पचास मिनट आप पहले पहुंच जाएगा। ठीक है, यही तो पूछा था कितने समय पहले पहुंचेगा, तो पचास मिनट पहले पहुंचेगा। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ इस क्वेश्चन में भी कोई डाउट नहीं होगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।